हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आपका स्वागत है आपके YouTube channel can learning point में। आज लेकर आए हैं हम एक नया वीडियो जिसमें N I O S P D P T bridge course paper 522 के इम्पोर्टेंट question answer हैं। ये वीडियो का भाग ग्यारहवां है। इसके पहले दस वीडियो अपलोड कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखे हैं तो प्लीज़ देख लीजिए, जिससे आपकी एग्ज़ाम में हेल्प हो सके। शुरू करते हैं आज का वीडियो। इस भाग में इकाई छः, प्रेरक अधिगम वातावरण का सृजन करना। ये इस यूनिट की खास विशेषता यह है कि यह यूनिट इस पेपर की लास्ट यूनिट है। इस पेपर में केवल छः इकाई हैं। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। पहला क्वेश्चन है आपका, मैं सीखना पसंद करता हूँ परंतु पढ़ाए जाने से घृणा, किसका मत है? तो इसका आंसर हो जाएगा विंस्टन चर्चिल। ये कथन आपका कहा था कि मैं सीखना पसंद करता हूँ परंतु पढ़ाए जाने से घृणा, ये कथन आपका है विंस्टन चर्चिल का, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है आपका, सहायक अधिगम के प्रमुख साधन हैं। तो आंसर सही होगा ऑप्शन डी। कौन कौन से साधन है देखिए, शिक्षक, अधिगमकर्ता, आधारभूत संरचना, ये सभी सहायक अधिगम के प्रमुख साधन हैं। अगला क्वेश्चन है, शिक्षक और अधिगमकर्ता के बीच अधिक अधिगम के लिए आवश्यक है। जो शिक्षक और अधिगमकर्ता है उनके बीच अधिगम के लिए क्या आवश्यक है? तो ऑप्शन डी सही होगा, उपरोक्त सभी। इसमें सामंजस्य, आदर, विश्वास, ये तीनों अधिगम कर्ता तथा शिक्षक के बीच अधिगम के लिए आवश्यक हैं। अगला क्वेश्चन है, गुणवत्ता अधिगम वातावरण स्थापित करने के सिद्धांत हैं। ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो देखिए कौन कौन से ऑप्शन हैं। स्पष्ट उच्च अपेक्षाएँ निर्धारित करना, शिक्षक व अधिगमकर्ता के बीच आदर व विश्वास, एक सहकारी एवं सहयोगी अधिगम स्थान सृजित करना, ये तीनों ऑप्शन हैं जो गुणवत्ता अधिगम वातावरण स्थापित करने के सिद्धांत हैं।
अगला क्वेश्चन है, अधिगमकर्ताओं में भिन्नता का कारण नहीं है। तो आंसर सही होगा ऑप्शन सी, मीडिया। जो मीडिया है अधिगमकर्ताओं में भिन्नताओं का कारण नहीं है। अगला क्वेश्चन है, व्यक्तिगत भिन्नता में संपूर्ण व्यक्तित्व का कोई भी ऐसा पहलू सम्मिलित हो सकता है जिसका माप किया जा सकता है, यह कथन किसका है? तो ये कथन स्किनर जी का है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बालक के विकास को जो घटक प्रेरित नहीं करता है वह है। तो आंसर सही होगा दोनों, यानी कि वंशानुक्रम तथा वातावरण, ए और बी दोनों सही होंगे। वंशानुक्रम, वातावरण बालक के विकास को प्रेरित नहीं करता है, तो यहाँ पे लिखा है प्रेरित नहीं करता है, तो ऑप्शन डी सही होगा, दोनों ही नहीं, क्योंकि वंशानुक्रम तथा वातावरण ये बालक के विकास के घटक हैं और उसको प्रेरित करते हैं। अगला क्वेश्चन है, व्यक्ति के स्वाभाविक विकास को कहते हैं। ऑप्शन ए क्या कहते हैं? अभिवृद्धि। व्यक्ति का जो स्वाभाविक विकास होता है उसे अभिवृद्धि कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, बाल्यावस्था में सामान्यतः बालक का व्यक्तित्व होता है। ऑप्शन सी इसका आंसर होगा बहिर्मुखी। तो बाल्यावस्था में सामान्यतः बालक का जो व्यक्तित्व होता है वो बहिर्मुखी होता है। अगला क्वेश्चन है, वातावरण में सब बाह्य तत्व आ जाते हैं जिन्होंने व्यक्ति को आरंभ करने के समय में प्रभावित किया है, यह परिभाषा है। फिर से क्वेश्चन देखिए, वातावरण में वे वातावरण में सब बाह्य तत्व आ जाते हैं जिन्हें जिन्होंने व्यक्ति को आरंभ करने के समय में प्रभावित किया है, यह परिभाषा किसकी है? तो इसका आंसर हो जाएगा, आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा वुडवर्थ। तो ये परिभाषा वुडवर्थ की है। अगला क्वेश्चन है, बालक की वृद्धि एवं विकास की प्रक्रिया निम्न में से किस सिद्धांत पर आधारित है? तो ऑप्शन डी सही होगा, उपयुक्त सभी। विकास की दिशा सिद्धांत, परस्पर संबंध का सिद्धांत, व्यक्तिगत विभिन्नताओं का सिद्धांत। इन तीनों पर बालक की वृद्धि एवं विकास की प्रक्रिया निम्न <clears throat> ये सिद्धांत हैं, इन पर आधारित है।
अगला क्वेश्चन है, जैसे जैसे बालक की आयु का विकास होता है वैसे वैसे उसके सीखने का क्रम निम्नलिखित की ओर चलता है। तो आंसर सही होगा सूझबूझ की ओर, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, जिस आयु में बालक की मानसिक योग्यता का पूर्ण विकास हो जाता है वह है, वह आयु है चौदह वर्ष, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मस्तिष्क द्वारा अपनी स्वयं की क्रियाओं का निरीक्षण किया जाता है, तो इसको क्या कहेंगे? इसको बोलते हैं आत्मनिरीक्षण विधि। ये आंसर डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, समानता के नियम के अनुसार माता-पिता जैसे होते हैं उनकी संतान भी होती है, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, माता-पिता जैसी। जो समानता का नियम है उसके अनुसार माता-पिता जैसे होते हैं उनकी संतान माता-पिता के जैसी ही होती है। अगला क्वेश्चन है, बालक की मूल शक्तियों का प्रधान कारक है, तो यहाँ ऑप्शन सही होगा बी, वंशानुक्रम। तो बालक की मूल शक्तियों का जो प्रधान कारक है वो वंशानुक्रम है। अगला क्वेश्चन है, बच्चों की ज़रूरतें होती हैं, तो बच्चों की ज़रूरतें होती हैं, ऑप्शन डी सही है यहाँ पे, उपरोक्त सभी। देखिए कौन कौन सी ज़रूरतें हैं, शारीरिक, सुरक्षा संबंधी, स्नेह संबंधी, ये ज़रूरतें बच्चों की ज़रूरतें होती हैं। अगला क्वेश्चन है, बालक की सामाजिक स्थिति वंशानुक्रमणीय है, ऑप्शन ए सही है, होती है। बालक की सामाजिक स्थिति वंशानुक्रमणीय होती है। अगला क्वेश्चन है, शिक्षक बालकों की पाठ में रुचि उत्पन्न कर सकता है। जो शिक्षक है बालकों की पाठ में रुचि उत्पन्न कर सकता है, कैसे कर सकता है? ऑप्शन बी, शिक्षा से। अगला क्वेश्चन है, जिस आयु में बालक की मानसिक योग्यता का लगभग पूर्ण विकास हो जाता है वह है, तो आंसर सही है चौदह वर्ष। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कारक व्यक्ति की वृद्धि या विकास को प्रभावित करता है? तो आंसर डी सही होगा, ये सभी, भोजन, व्यायाम, ग्रंथियों की क्रियाशीलता व्यक्ति की बुद्धि या विकास को प्रभावित करते हैं।
अगला क्वेश्चन है, विकास के परिणाम स्वरूप व्यक्ति में नवीन विशेषताएं और नवीन योग्यताएं प्रकट होती हैं, यह कथन है। तो यह कथन है ऑप्शन ए सही होगा, हरलॉक का। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण बाहरी वस्तु है जो हमें प्रभावित करती है, यह विचार है। यह विचार है रॉस का। रॉस का विचार था कि पर्यावरण बाहरी वस्तु है जो हमें प्रभावित करती है। अगला क्वेश्चन है, एक माता पिता के अलग अलग रंग की संतान होती है क्योंकि, तो आंसर सही होगा ऑप्शन सी, जीव कोप के कारण। जीव कोप के कारण एक माता पिता के अलग अलग रंग की संतान हो सकती है। अगला क्वेश्चन है, वातावरण के अंतर्गत आते हैं, तो आंसर सही होगा डी, हवा, प्रकाश, जल, ये सभी। अगला क्वेश्चन है, व्यवहार के कारण व्यवहार में कोई भी परिवर्तन अधिगम है, ऐसा कहा गया है। तो ऐसा गिलफोर्ड जी ने कहा है, ऑप्शन डी सही है। व्यवहार के कारण व्यवहार में कोई भी परिवर्तन अधिगम है, ये गिलफोर्ड जी ने कहा है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्दृष्टि और सूझ का सिद्धांत के जनक हैं, तो सभी लोगों को पता है कोहलर, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, सीखने की प्रक्रिया की एक प्रमुख विशेषता पठार है, यह कथन है। ये कथन है रॉस का, ऑप्शन बी। सीखने की प्रक्रिया की एक प्रमुख विशेषता का पठार, सॉरी फिर से देखिए, सीखने की प्रक्रिया की एक प्रमुख विशेषता पठार है, ये कथन रॉस का है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अधिगम की आवश्यक है, अधिगम की आवश्यक है ऑप्शन ए बालक की रुचि। तो अधिगम में जो आवश्यक है वो क्या होता है, बालक की रुचि, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन, अधिगम की गति निर्भर करती है, तो ऑप्शन डी सही होगा, इनमें से सभी पर। देखिए किस पर किस पर, सीखने की रुचि, जिज्ञासा, सीखने वाले की प्रेरणा, तो फिर इन तीनों पर बालक के अधिगम की गति निर्भर करती है। अगला क्वेश्चन है, अधिगम प्रारंभ होता है, तो ऑप्शन डी सही है यहाँ पे, जिज्ञासा। अधिगम जो प्रारंभ होता है वो जिज्ञासा से प्रारंभ होता है। अगला क्वेश्चन है, एक बालक एक मूर्ति को देखकर उसे बनाने का प्रयास करने लगता है, उसके इस मूल में समाहित है। जब कोई एक बालक एक मूर्ति को देखकर उसे बनाने का प्रयास करने लगता है तो, तो उसे सृजनात्मकता कहते हैं। यहाँ ऑप्शन ए सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, छात्रों में अंतर्निहित प्रतिभागों का विकास संभव है। छात्रों में अंतर्निहित प्रतिभागों का विकास संभव है। ऑप्शन सी सही होगा, तादात्मीकरण द्वारा। जो छात्र हैं उनमें अंतर्निहित प्रतिभागों का विकास तादात्मीकरण द्वारा संभव होता है। अगला क्वेश्चन है, शिक्षण एवं सीखना होता है। ऑप्शन बी सही होगा, कक्षा के कमरे में और दोनों में। अगला क्वेश्चन है, कोई भी व्यवहार जो सामाजिक नियमों या कानूनों के विरुद्ध बालकों द्वारा किया जाता है तो वह कहलाता है। ऑप्शन बी बाल अपराध। जब कोई भी व्यवहार जो सामाजिक नियम है और कानून है उनके विरुद्ध बालकों द्वारा किया जाएगा तो उसे बाल अपराध कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, बालक अपनी आवश्यकता के आधार पर अपना लक्ष्य निर्धारित करता है और अधिगम परिस्थिति में डॉट डॉट के द्वारा अधिगम करता है। तो यहाँ पे फिर करा जाएगा ऑप्शन ए से देखिए अंतःक्रिया। अगला क्वेश्चन, सीखना, धारण, पुनः स्मरण और पहचान स्मृति के चार मुख्य खंड किसने माने हैं? आंसर सही होगा स्पीयरमैन ने, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन, हम करके सीखते हैं किसने कहा है? डॉक्टर मेस ने, ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन, मेंटालिटी ऑफ एप्स नामक पुस्तक के लेखक हैं। तो आंसर सही होगा ए कोहलर। तो मेंटालिटी ऑफ एप्स नामक पुस्तक कोहलर ने लिखी है। अगला क्वेश्चन है, संवेदनात्मक अधिगम द्वारा सीखा जा सकता है। ऑप्शन डी सही है, उपयुक्त सभी, बोलना, अनुकरण करना, साइकिल चलाना, ये तीनों चीजें संवेदनात्मक अधिगम द्वारा सीखी जा सकती हैं। अगला क्वेश्चन, प्रशंसा एवं निंदा दो ऐसी प्रेरणाएँ हैं जो बालक की वृद्धि करती हैं। ऑप्शन ए सही है, अनुशासन की। तो प्रशंसा एवं निंदा दो ऐसी प्रेरणाएँ हैं जो बालक की वृद्धि करती हैं, किसमें? अनुशासन की वृद्धि करती हैं। अगला क्वेश्चन, एक गुणवत्तापूर्ण अधिगम वातावरण से संबंध मुद्दे हैं। जो एक गुणवत्तापूर्ण अधिगम है वो वातावरण से संबंध मुद्दे हैं। ऑप्शन डी सही होगा यहाँ पे, उपरोक्त सभी। विद्यार्थियों को प्रेरित करना, अधिगम का नियंत्रण बच्चों की ओर करना, अधिगमकर्ताओं की विविधता का सामना करना, ये तीनों ऑप्शन एक गुणवत्तापूर्ण अधिगम वातावरण से संबंध मुद्दे हैं।
अगला क्वेश्चन है, समावेशी व्यवस्था में कार्य करने के क्रम में क्षमता संवर्धन के लिए शिक्षकों का डैश डैश अवश्य होना चाहिए। ऑप्शन ए सही होगा, अनुकूलन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में बाह्य प्रेरक हैं। तो बाह्य प्रेरक में आता है आपका उत्सुकता, ऑप्शन ए सही होगा। अगला क्वेश्चन है, मूल प्रवृत्ति अभिप्रेरणा सिद्धांत के प्रवर्तक कौन कहलाते हैं? आंसर सही है मैकडूगल, जो कि मूल प्रवृत्ति अभिप्रेरणा सिद्धांत के प्रवर्तक कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन, अभिप्रेरणा से संबंधित व्यवहार का लक्षण है। ऑप्शन ए सही होगा, उत्सुकता। अगला क्वेश्चन, बालकों के जैविक, बालकों के लिए जैविक प्रेरक है। ऑप्शन ए सही है, नींद। जो नींद है बालकों के लिए जैविक प्रेरक है। अगला क्वेश्चन है, एनिमल इंटेलिजेंस नामक पुस्तक के लेखक। जो एनिमल इंटेलिजेंस नामक पुस्तक है इसको थॉर्नडाइक जी ने लिखा है। ऑप्शन ए सही होगा। अगला क्वेश्चन है, वह बालक जो अपने अध्ययन में, वह बालक जो अपने अध्ययन के मध्यकाल में अपनी कक्षा का कार्य जो उसकी आयु के अनुसार सामान्य है करने में असमर्थ रहता है, वह बालक कौन सा है? ऑप्शन डी सही होगा, पिछड़ा बालक। जो पिछड़े बालक होते हैं वो अपने अध्ययन काल में, अध्ययन के मध्यकाल में अपनी कक्षा का कार्य जो कि उसकी आयु के अनुसार सामान्य है उसको करने में असमर्थ होते हैं, ऐसे बालक पिछड़े बालक कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन है, विशिष्ट बालक वह है जो मानसिक, शारीरिक व सामाजिक विशेषताओं से युक्त होता है। उक्त कथन है, ये कथन है किक का, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, मैं सीखना पसंद करता हूँ किंतु पढ़ाए जाने से घृणा, यह कथन किसका है? यह कथन है ऑप्शन ए देखिए, विंस्टन चर्चिल, चर्चित का। अगला क्वेश्चन, आप एक बच्चे को पढ़ा नहीं सकते किंतु आप एक पौधा उगा सकते हैं, यह कथन किनका है? आंसर सही है स्वामी विवेकानंद जी का। उन्होंने कहा था कि आप एक बच्चे को पढ़ा नहीं सकते किंतु आप एक पौधा उगा सकते हैं, ये कथन कहा था विवेकानंद जी ने।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कक्षा कक्ष वातावरण के मुख्य आयाम कौन से हैं? तो कक्षा कक्ष के मुख्य आयाम कौन है? आंसर सही होगा डी, उपयुक्त सभी। स्पष्टता, आदेश, भागीदारी, ये कक्षा कक्ष वातावरण के मुख्य आयाम हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में अधिकतम सॉरी भारत में अधिगम वातावरण के अनुकूल नहीं होने का क्या कारण है? भारत में अधिगम वातावरण के अनुकूल नहीं होने का क्या कारण है? तो आंसर सही है उपयुक्त सभी, जिसमें देखिए मानवीय संसाधन का अभाव, भौतिक संसाधन का अभाव, वित्तीय संसाधन का अभाव, ये तीनों अभाव हैं। इसी कारण भारत में अधिगम वातावरण के अनुकूल नहीं होने के यही कारण हैं। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत कक्षा कक्ष वातावरण के किस अभाव को झेल रहा है? ऑप्शन सी सही होगा, उपयुक्त दोनों, भौतिक आयाम, मनोवैज्ञानिक आयाम, इन दोनों को भारत कक्षा कक्षा कक्ष वातावरण के अभाव को झेल रहा है। अगला क्वेश्चन है, शिक्षण का पहला सिद्धांत है कि कुछ भी पढ़ावा नहीं जा सकता, कुछ भी पढ़ाया नहीं जा सकता। शिक्षा के संबंध में उक्त विचार किसका है? ऑप्शन ए अरविंदो का। यहाँ पे ऑप्शन ए सही है, अरविंदो। इन्होंने कहा था कि शिक्षण का पहला सिद्धांत है कि कुछ भी पढ़ाया नहीं जा सकता। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से पाठ की रूपरेखा बनाने में किसकी आवश्यकता नहीं होती है? ऑप्शन बी सही होगा, वार्षिक परीक्षा के संचालन में व्यय किए गए दिनों की संख्या, इसकी आवश्यकता पाठ की रूपरेखा बनाने में नहीं होती है। अगला क्वेश्चन है, एक इकाई के विषय वस्तु के गुण हैं। ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। एक सामान्य सिद्धांत, प्रक्रिया व समस्या, उद्देश्यपूर्ण, ये तीनों एक इकाई विषय वस्तु के गुण हैं। अगला क्वेश्चन, पर्यावरण अध्ययन को कक्षा एक व कक्षा दो में किस पाठ्यपुस्तक के साथ सम्मिलित कर दिया गया है? ऑप्शन सी सामाजिक विज्ञान, सॉरी ऑप्शन सी सही होगा, ए और बी भाषा और गणित, इनको एक साथ सम्मिलित कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, रिक्त स्थान की पूर्ति करें। एक पाठ्य योजना डॉट डॉट आधारित होना चाहिए। यहाँ फिल करा जाएगा उद्देश्य।
अगला क्वेश्चन है, पाठ्य योजना के तीनों अवस्थाओं के लिए विभिन्न क्रियाकलापों के अंतर्गत नहीं आते हैं। ऑप्शन डी सही होगा, उपस्थिति दर्ज करना। अगला क्वेश्चन है, रिक्त स्थान की पूर्ति करें। पाठों की रूपरेखा मासिक तथा डॉट डॉट भी हो सकती है। तो इसमें आंसर आएगा पाठों की रूपरेखा मासिक तथा वार्षिक भी हो सकती है। तो यहाँ पर ये 522 जो पेपर है ये आपका छः यूनिट इसके बहुविकल्पी क्वेश्चन क्वेश्चन आंसर कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम लोग इसके लघु उत्तरीय प्रश्न या शॉर्ट आंसर देखेंगे, जो कि नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।